हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के Daily Current Affairs की सीरीज में स्वागत है। मेरा नाम है पंकज वैष्णव और आज के सेशन में हम हमारी Daily Current Affairs की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए 25 अक्टूबर के सभी Current Affairs को आज के सेशन में डिटेल में एक एक करके डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, आराम से एंड तक देखिए, एक एक फैक्ट को ध्यान से नोट कीजिएगा। मैं आपको लगातार बोलता हूं कि फैक्ट नोट कीजिए, जितने भी मैं आपको इंटरनल डिटेल बताता हूं वहां से हर एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। ओके, तो नोट कीजिए, आराम से पूरे सेशन को देखिए। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले जितने भी वीडियो हैं उनके नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहें। आइए शुरू करें, 25 अक्टूबर के Current Affairs को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज के Current Affairs का, अक्टूबर 2024 में कैबिनेट ने इन स्पेस के तहत अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए कितने करोड़ रुपए के वेंचर कैपिटल फंड की स्थापना को मंजूरी दी है? तो देखिए, जो स्पेस टेक्नोलॉजी है उसका विकास किया जा सके, स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसका विकास किया जा सके इंडिया में, इसके लिए हाल ही में सेंट्रल कैबिनेट ने इन स्पेस के तहत अंतरिक्ष क्षेत्र में हाल ही में वेंचर कैपिटल फंड की स्थापना की है, जो कि 1000 करोड़ रुपए का कैपिटल फंड है। कितना? 1000 करोड़ रुपए। ठीक है, इस फंड से लगभग भारत में 40 स्टार्टअप को सहायता मिलने की उम्मीद है। वो सभी जो कि स्पेस टेक्नोलॉजी या स्पेस के सेक्टर में डायरेक्ट इनडायरेक्टली काम करने वाली है। स्पेस इकोनॉमी में स्पेस से संबंधित जितने भी प्रोडक्ट है उनका विकास करना, जितनी भी सर्विसेज है उनका विकास करना, और इसमें शामिल जितने भी पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के स्टार्टअप है उनको बढ़ावा देने के लिए वेंचर कैपिटल फंड की स्थापना की गई है, जिसकी टोटल जो फंडिंग है, जो वैल्यू है, वो 1000 करोड़ रुपए की है। केंद्र सरकार ने 1000 करोड़ रुपए के वेंचर कैपिटल फंड की स्थापना को हाल ही में मंजूरी प्रदान की। ठीक है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट से लेकर ग्राउंड स्टेशन, लॉन्चिंग व्हीकल और सैटेलाइट स्पेस इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण करना, है ना, उपयोग से लेकर नेविगेशन इक्विपमेंट का निर्माण करना, सैटेलाइट फोन्स का निर्माण करना, मेट्रोलॉजिकल सर्विसेज को बढ़ावा देना, इस वेंचर कैपिटल फंड को इरेज किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। तो सेंट्रल कैबिनेट ने स्पेस टेक्नोलॉजी को बढ़ावा देने के लिए वेंचर कैपिटल फंड की स्थापना को मंजूरी दी है। 1000 करोड़ रुपए का यह वेंचर कैपिटल फंड है। ठीक है, आ, स्पेस टेक्नोलॉजी से संबंधित जितने भी स्टार्टअप है उनको सहायता प्रदान करना इसका उद्देश्य है। आगे आइए, विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है? अगर हम वर्ल्ड पोलियो डे की बात करें तो यह मनाया जाता है 24 ऑफ अक्टूबर को। कल हमने 24 अक्टूबर की एक बार बात की थी, किस विषय में पढ़ा था हमने? UNO day, United Nation Organisation day भी कब मनाया जाता है? 24 ऑफ अक्टूबर को। और वर्ल्ड पोलियो डे भी कब मनाया जाता है? तो ये 24 अक्टूबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, अब 2024 में 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस जो मनाया गया उसके थीम की बात करें तो a global mission to reach every child, है ना, हर एक बच्चे तक पहुंच को सुनिश्चित करना कि उसे पोलियो से बचाया जा सके। रिपीट करता हूं, a global mission to reach every child, है ना, थीम है 2024 में वर्ल्ड पोलियो डे की, 24 अक्टूबर को मनाया गया। अब आपके दिमाग में आना चाहिए कि वर्ल्ड पोलियो डे के लिए 24 अक्टूबर को क्यों चुना गया है? तो देखिए 24 अक्टूबर को बर्थ एनिवर्सरी है जोनास सॉल्क की। कौन है भाई? तो इन्होंने पोलियो का टीका विकसित किया था सबसे पहली बार 1955 में, एक इंजेक्शन के रूप में पोलियो का टीका विकसित करने का श्रेय दिया जाता है जोनास सॉल्क को। इनके टीम के नेतृत्व में पहला पोलियो का टीका विकसित किया गया था। ठीक है, तो इनका जन्म दिवस है जोनास सॉल्क का, इसीलिए वर्ल्ड पोलियो डे मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। इस दिवस की शुरुआत 1985 में की गई थी रोटरी इंटरनेशनल, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसके द्वारा 1985 से हर साल 24 अक्टूबर को वर्ल्ड पोलियो डे मनाया जा रहा है। अब जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जोनास सॉल्क, इन्होंने 1955 में पोलियो का टीका खोजा था इंजेक्शन के रूप में, लेकिन जो ओरल मेडिसिन है, ओरल वैक्सीन है, आपने देखा है ड्रॉप डालते हैं मुंह में, आजकल पोलियो, पोलियो की यही वैक्सीन चलती है, बच्चों को 5 साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनको ड्रॉप दिया जाता है। ठीक है, तो ये जो ओरल वैक्सीन है इसके, इसे खोजने का श्रेय दिया जाता है डॉक्टर अल्बर्ट साबिन को। ठीक है, आ, इनके द्वारा पहली बार 1961 में ओरल वैक्सीन को खोजा गया था पो, पोलियो की, लेकिन पहला टीका विकसित किया था इंजेक्शन के रूप में किसने? आ, जॉन सॉल्क या जोनास सॉल्क, जो कि यूएसए से बिलोंग करते हैं। ठीक है, पोलियो की बात करें तो नॉर्मली देखिए एक वायरस जनित रोग है पोलियो, वायरस से हो, होने वाली बीमारी है, पोलियोमाइलाइटिस के नाम से भी इसे जाना जाता है। नॉर्मली क्या होता है, नर्व सिस्टम, तंत्रिका तंत्र, ब्रेन, स्पाइन या रीढ़ की हड्डी, इसको भी ये प्रभावित करता है। ऑल ओवर तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करने वाली बीमारी है, बीमारी है पोलियो। ठीक है, तो वर्ल्ड पोलियो डे, ताकि पूरे वर्ल्ड से पोलियो को खत्म किया जा सके, लोगों को पोलियो डिसीज के प्रति जागरूक किया जा सके, है ना, और इसके खत्म करने में पूरा वर्ल्ड एक साथ आए। ठीक है, क्योंकि एक जानलेवा बीमारी है और पूरा जो जीवन है ना मोहताज हो जाता है पोलियो के कारण, तो इसलिए पोलियो के प्रति लोगों को जागरूक करना या जागरूकता फैलाना वर्ल्ड पोलियो डे मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। कब मनाया जाता है? 24 अक्टूबर को। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले Offer of the Day आपको बता देता हूं। आप सभी के लिए आज हिस्ट्री आपके Offer of the Day में है। देखिए, अगर आप Complete History ज्वाइन करना चाहते हैं सिविल सर्विसेज के लिए तो World History और Indian History आपको दोनों इस कोर्स में मिल जाएगी। सिविल सर्विसेज के लिए ये आपके लिए कोर्स है काफी नॉमिनल चार्जेस में। जो स्टेट पीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं या यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप इंडिविजुअल अगर Indian History पढ़ना चाहते हैं या World History पढ़ना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए अवेलेबल है अलग-अलग। तीनों की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। रिकॉर्डेड बैच है आपके लिए, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी तीनों कोर्सेज की, जो Complete History है उसकी, World History और Indian History. इसके अलावा कोई भी अगर आपको डाउट है तो नीचे आपको हेल्पलाइन नंबर दे रहा हूं मैं, उस पर आप कॉल करके या फिर व्हाट्सअप करके आपकी क्वेरी वहां पर रिजॉल्व हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ें। थर्ड क्वेश्चन देखिए, सोलहवें महिला इंडियन ओपन का आयोजन कहां किया जाएगा? तो सिक्सटींथ विमेन इंडियन ओपन इसका आयोजन किया जाएगा हरियाणा के गुरुग्राम में। कहां पर? हरियाणा के गुरुग्राम में। आपको पता है, ये सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज तो ये याद रखिएगा कि ये गोल्फ का टूर्नामेंट है। सोलहवां संस्करण है विमेंस इंडियन ओपन का। भारत में आयोजित की जाने वाली अंतर्राष्ट्रीय पहचान प्राप्त करने वाली एक गोल्फ प्रतियोगिता है। हरियाणा के गुरुग्राम में विमेंस इंडियन ओपन के सोलहवें एडिशन का आयोजन किया जाने वाला है। ठीक है, इस टूर्नामेंट में भारत के 27 गोल्फ प्लेयर पार्टिसिपेट करेंगे, विमेंस सारी, क्योंकि विमेंस गोल्फ टूर्नामेंट है। ठीक है, नाम ही देखो ना, विमेंस इंडियन ओपन। ठीक है, तो इंडिया के 27 गोल्फ प्लेयर पार्टिसिपेट करेंगे और 31 देशों के टोटल 114 प्लेयर यहां पर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। 2023 में जो एडिशन हुआ था, 2023 में लास्ट ईयर 15वां एडिशन, उसमें भारत की दीक्षा डागर थर्ड प्लेस पर रही थी गोल्फ में, और इसके अलावा आठवें स्थान पर गोरिका बिश्नोई रही थी। तो ये भी पार्टिसिपेट कर रही है 2024 में। ठीक है, अभी तक यह गोल्फ टूर्नामेंट 2007 में शुरू किया जा चुका है, लगातार आयोजित किया जा रहा है हर साल। 2016 में एक बार एक इंडियन इस गोल्फ टूर्नामेंट को जीतने में सफल रही थी, उनका नाम है अदिति अशोक। ठीक है, विमेंस इंडियन ओपन जीतने वाली फर्स्ट इंडियन बनकर इन्होंने इतिहास रचा था, अदिति अशोक 2016। तो अगर कभी क्वेश्चन आता है कि अदिति अशोक किस खेल से संबंधित खिलाड़ी है, तो ये गोल्फर है। डन, ठीक है। विमेंस इंडियन ओपन की बात करें तो विमेंस इंडियन ओपन इंडिया का सबसे प्रतिष्ठित विमेंस गोल्फ टूर्नामेंट है, जिसकी शुरुआत 2007 में की गई थी। 2024 में इसका सोलहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा हरियाणा के गुरुग्राम में। कहां पर? गुरुग्राम, विमेंस इंडियन ओपन। ठीक है, आगे बढ़िए। पचपनवें भारतीय इंटरनेशनल फिल्म महोत्सव में फोकस देश किसे चुना गया? तो पचपनवें भारतीय इंटरनेशनल फिल्म महोत्सव, ठीक है, international film festival of India 55th edition है, आयोजन किया जाएगा गोवा में। कहां किया जा रहा है? गोवा। और इसमें फोकस कंट्री के रूप में चुना गया है ऑस्ट्रेलिया को, फोकस कंट्री। ठीक है, देखिए 20 नवंबर से 28 नवंबर 2024 तक गोवा में आयोजित होने वाले international film festival of India के पचपनवें एडिशन में ऑस्ट्रेलिया को फोकस कंट्री के रूप में नामित किया गया। ऑस्ट्रेलिया की सात फिल्मों का यहां पर प्रदर्शन किया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया सिनेमा का या ऑस्ट्रेलिया की जो मूवीज का वर्ल्ड सिनेमा में जो योगदान है उसके प्रति सम्मान व्यक्त करना मुख्य उद्देश्य इसे फोकस कंट्री के रूप में नॉमिनेट करने का, ताकि ऑस्ट्रेलियाई सिनेमा के प्रति हम सम्मान व्यक्त कर सके पूरा वर्ल्ड मिलकर। ठीक है, तो पचपनवा एडिशन है international film festival of India का, गोवा में आयोजित किया जाता है, आपको ध्यान रखना चाहिए। इसमें फोकस कंट्री कौन चुनी गई इस साल? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, देखिए international film festival of India की बात करते हैं तो इसे I F F I के नाम से भी जाना जाता है शॉर्ट में। ठीक है ना, भारत का सबसे प्रतिष्ठित और महत्वपूर्ण फिल्म महोत्सव या फेस्टिवल है। शुरुआत की जा चुकी है 1952 में, 1952 से आयोजित किया जा रहा है और भारत में इंडियन गवर्नमेंट के मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है, सूचना और प्रसारण मंत्रालय। उद्देश्य क्या है भाई आयोजित किए जाने का international film festival of India को? तो देखिए, इंडिया और इंटरनेशनल फिल्म्स के बीच में जो कल्चरल एक्सचेंज है उसको बढ़ावा देना, संस्कृति के आदान प्रदान को बढ़ावा देना और सिनेमा की कला को समृद्ध करना, इसे प्रोत्साहित करना international film festival of India को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। पचपनवा एडिशन गोवा में आयोजित किया जा रहा है। पहले ये अलग-अलग शहरों में आयोजित किया जाता था, लेकिन 2004 से फिक्स कर दिया गया कि इसे गोवा में ही आयोजित किया जाएगा। ठीक है, 2024 में जो पचपनवा एडिशन है उसमें ऑब्जर्व कंट्री या फिर कहा जाए फोकस कंट्री के रूप में किसे बुलाया गया है, तो ऑस्ट्रेलिया को। ठीक है, अब यहां पर दो अवार्ड इंपॉर्टेंट दिए जाते हैं इस जो महोत्सव है उसमें। कौन कौन से? गोल्डन पीकॉक अवार्ड, देखिए, यह महोत्सव का सबसे प्रेस्टिजियस अवार्ड है, बेस्ट फिल्म को दिया जाता है गोल्डन पीकॉक अवार्ड। इसके अलावा सिल्वर पीकॉक अवार्ड होता है जो कि बेस्ट डायरेक्टर, एक्टर, एक्ट्रेस इनको दिया जा सकता है। तो ये दो अवार्ड दिए जाते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है international film festival of India में। ठीक है, आगे आइए। हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड या एरोनॉटिक्स लिमिटेड का फाइनेंस डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का फाइनेंस डायरेक्टर बनाया गया है बारेन्या सेनापति को। कौन है? बारेन्या सेनापति। यहां पर आप इनकी इमेज देख सकते हैं। बारेन्या सेनापति की बात करें तो ये एचएएल में बहुत ही लंबा इनका कार्यकाल रहा है। 1995 में इन्होंने एचएएल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड को ज्वाइन किया था। 29 वर्षों का इनका एक पूरा अनुभव का इतिहास है। काफी अलग अलग पोस्ट को इन्होंने होल्ड किया है अपने कार्यकाल में, जैसे फाइनेंस एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के रूप में भी काम किया है इन्होंने एचएएल में। किसने? बारेन्या सेनापति ने। अब इन्हें फाइनली फाइनेंस डायरेक्टर के रूप में अपॉइंट किया गया है एचएएल में। अब यहां पर देखिए, फाइनेंस डायरेक्टर को समझते कि ये क्या काम करता है। किसी कंपनी में जो फाइनेंस डायरेक्टर होता है वो पूरे फाइनेंस से संबंधित मुद्दे देखता है। ठीक है, कहां कितना फाइनेंस लग रहा है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो करना होता है, है ना, धन से संबंधित जो भूमिका होती है वो मुख्य रूप से फाइनेंस डायरेक्टर की होती है। इन शॉर्ट, कंपनी के जो वित्तीय मामले हैं उनकी देखरेख का काम फाइनेंस डायरेक्टर का ही होता है। कुछ भी खर्च करना तो इनके सिग्नेचर लगेंगे। तो एचएएल में फाइनेंस डायरेक्टर नियुक्त किए गए बारेन्या सेनापति। अब हम बात करेंगे एचएएल की। कुछ समय पहले भी हमने एचएएल को पढ़ा था। क्यों? क्योंकि भारत की चौदहवीं महारत्न कंपनी कौन बनी है? एचएएल। ठीक है, फोर्टीन्थ महारत्न कंपनी है भारत की एचएएल, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। कुछ समय पहले ही, दो तीन दिन पहले ही हमने इसको करंट अफेयर में डिस्कस किया था। कंपनी क्या काम करती है? तो भारत में डिफेंस सेक्टर की कंपनी है एचएएल, लीडिंग कंपनी है डिफेंस सेक्टर की। एयरक्राफ्ट का निर्माण करना, है ना, हेलीकॉप्टर्स बनाना, इंजन बनाना, एरोस्पेस सेक्टर में काम करने वाली ये कंपनी है। ऑल ओवर रक्षा उत्पाद बनाती है। इसकी स्थापना 1940 में बेंगलुरु में की गई थी। शुरुआत में इसको हिंदुस्तान एयरक्राफ्ट लिमिटेड के नाम से जाना जाता था। आगे चलकर इसका नाम किया गया हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड। इसका हेडक्वार्टर कर्नाटक के बेंगलुरु में देखने को मिलता है। फाइनेंस डायरेक्टर कौन नियुक्त हुए हैं? बारेन्या सेनापति। ठीक है, आगे बढ़िए। तेलंगाना की मूसी नदी को हॉर्न नदी की तर्ज पर डेवलप किए जाने की योजना को तेलंगाना सरकार ने मंजूरी दी है। हॉर्न नदी किस देश में बहती है?
तो देखिए तेलंगाना में एक नदी है मूसी नदी, इसकी विशेषता क्या है पता है? तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद मूसी नदी के तट पर बसा हुआ शहर है। मूसी नदी की हालत बहुत खराब है, पूरा नाले में तब्दील हो चुकी है लगभग, बहुत हालत खराब है। तो इसको वापस रिन्यू करना है, है ना, वापस स्वच्छ पानी इसमें आए, साफ सफाई हो और पीने का पानी मिले, बहती हुई नदी बने वापस। इस उद्देश्य से तेलंगाना गवर्नमेंट ने क्या किया है कि हॉर्न नदी मॉडल को अपनाया है और इसकी तर्ज पर ही तेलंगाना की मूसी नदी को डेवलप किया जाएगा। हॉर्न नदी की बात करें तो यह बहती है साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया की कैपिटल सियोल में हॉर्न नदी को चेओंग चेओन के नाम से भी जाना जाता है, चेओंग चेओन, या फिर शॉर्ट में कहा जाता है हॉर्न नदी। ठीक है, तो इसका जो पुनरु-, पुनरुद्धार किया गया है, नदी को जो आ, बोल सकते हैं साफ किया गया है, जो इस नदी पर काम किया गया है, ठीक है, समृद्ध करने के लिए नदी को, उससे प्रेरित होकर तेलंगाना गवर्नमेंट ने अपने यहाँ की जो पॉल्यूटेड मूसी नदी है उसको डेवलप करने की योजना बनाई, उसके पुनरुद्धार की योजना बनाई। ठीक है, तेलंगाना में वहां के जो आवास सूचना और जनसंपर्क मंत्री है पोंगुलेटी श्रीनिवास रेड्डी, ठीक है, इन्होंने इस योजना की घोषणा की और इनके नेतृत्व में एक 12 मेंबर का एक डेलीगेशन ग्रुप भी दक्षिण कोरिया के सियोल गया था ताकि वो हॉर्न नदी का स्ट्रक्चर देखें, हॉर्न नदी में किस तरीके से वहां पर दक्षिण कोरिया ने काम किया और शहर के मुख्य शहर में बहने वाली नदी को जो लगभग पूरी खत्म हो गई थी, नाला बन गई थी, खराब हो गई थी, उसको पूरी तरीके से साफ किया। तो इस पर्टिकुलर मॉडल को अपनाया जाएगा मूसी रिवर पर। ठीक है, 1 अक्टूबर 2005 को 2-3 साल की मेहनत के बाद जो नदी है साउथ कोरिया की, उसने अपने यहाँ की नदी को पूरा क्लीन किया, पूरी तरीके से अपने यहाँ की जो नदी है हॉर्न नदी, उसको पूरा क्लीन किया। अब वहां पर साफ पानी बह रहा है। तो इसी मॉडल को लागू करने के लिए कि भाई आसपास का जो टूरिज्म है मूसी नदी का वो बढ़ाया जा सके, यहाँ पर कमर्शियल एरिया डेवलप किया जा सके नदी के आसपास और ऑल ओवर नदी के आसपास के क्षेत्र का विकास किया जा सके, इसीलिए आ, मूसी नदी को डेवलप किया जाएगा हॉर्न नदी की तर्ज पर। ठीक है, हॉर्न नदी बहती है दक्षिण कोरिया सियोल, हमने आंसर ले लिया है साउथ कोरिया। ठीक है, आगे आ जाएं, यहां पर हमें कैजुअल मूसी नदी की बात कर लेना चाहिए। तो देखिए हैदराबाद से 90 किलोमीटर वेस्ट में विकाराबाद जिला पड़ता है तेलंगाना में, वहां पर अनंतगिरी पहाड़ियों से निकलती है मूसी नदी।
तेलंगाना में बहते हुए कृष्णा नदी से मिलती है, दक्कन प्लेटू में आती है और कृष्णा नदी से मर्ज होती है। तो कृष्णा नदी की ट्रिब्यूटरी है या सहायक नदी है कौन? मूसी। इसी के तट पर हैदराबाद नगर बसा हुआ है और इसके अलावा दो डैम देखने को मिलते हैं, ओस्मान सागर और हिमायत सागर, मूसी नदी पर तेलंगाना में, हैदराबाद के निकट। ठीक है, तो मूसी नदी है भाई, इसे तेलंगाना में मूसी नूरू, मूसा नदी या मुचुकुंडा के नाम से भी जाना जाता है। आगे आइए, यह है हॉर्न नदी जो कि साउथ कोरिया में बहती है, हॉर्न। और इधर आते हैं तो आप यहां पर अगर मैप आपको क्लियर दिख रहा होगा तो आप यहां पर देखेंगे ये हैदराबाद है और ये पर्टिकुलर एक नदी दिखेगी, ये मूसी है, और ये जो नदी है ये हमारी कृष्णा, तो कृष्णा नदी में आकर मिलती है मूसी नदी। ठीक है, कृष्णा की सहायक नदी। यहां पर भी देखेंगे तो ये आपको यहां से ऐसा मैप दिख जाएगा। ठीक है, ये कृष्णा और ये इधर मूसी। चलिए, हाल ही में किसे global anti racism championship award 2024 से सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में global anti racism championship award 2024 से सम्मानित किया गया उर्मिला चौधरी। उर्मिला चौधरी की बात करें तो यह बिलोंग करती है भूटान से, भूटान की रहने वाली। सर पहले तो आप अवार्ड के बारे में बताओ कि अवार्ड क्या है। तो देखिए, global anti racism championship award की बात करें तो ये यूएस डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट के द्वारा यह अवार्ड दिया जाता है। यूएसए का एक डिपार्टमेंट है, एक मंत्रालय जैसे होता है वैसे यूएसए का एक डिपार्टमेंट है, वो देता है global anti racism championship award. Racism के खिलाफ, है ना, ग्लोबल लेवल पर जिसने भी अपना उत्कृष्ट योगदान दिया है उसे इस अवार्ड से सम्मानित किया जा सकता है। 2024 में नेपाल की उर्मिला चौधरी ने global anti racism championship award 2024 अपने नाम किया है ना। रेसिज्म जानते हैं आप सभी, किसी प्रकार का भेदभाव, दासता, ये सब रेसिज्म के अंडर में आते हैं। उर्मिला चौ, उर्मिला चौधरी की यहां पर हम बात करते हैं तो एक उन्मूलनवादी और श्रम कार्यकर्ता है। ठीक है, सत्रह साल की उम्र में बाल दासता से इनको कभी बचाया गया था, बंधुआ मजदूरी जैसी होती है, है ना, बाल दासता, इससे बचाया गया था। और फिर आगे चलकर इन्होंने भी जो बंधुआ मजदूर है उनके कल्याण के लिए काफी काम किए हैं। बंधुआ मजदूरों को सशक्त बनाने के लिए बयालीस सहकारी समितियों की स्थापना करने का श्रेय दिया जाता है उर्मिला चौधरी को, जिनको 2024 में global anti racism championship award से सम्मानित किया गया। ठीक है, इन्होंने नेपाल में जो पिछड़ी जातियां, जाति कम्युनिटीज है, उनके अधिकारों को आगे बढ़ाने के लिए, है ना, नस्लवाद को, रेसिज्म को खत्म करने के लिए इन्होंने काफी प्रयास किए। तो अवार्ड से सम्मानित किया गया उर्मिला चौधरी को global anti racism championship award USA के एक मंत्रालय के डिपार्टमेंट के द्वारा दिया जाता है।
WHO ने भारत के पहले टाइफाइड टीके को मंजूरी दी। पहले टाइफाइड टीके का नाम क्या है? तो अगर हम भारत के पहले टाइफाइड टीके की बात करें तो जाइवेक टीसीवी इसका नाम है। क्या है? जाइवेक टीसीवी। हाल ही में यह भारत का पहला टाइफाइड का टीका है जिसे WHO ने मंजूरी दी। देखिए WHO की मंजूरी के बाद क्या होगा, यूनाइटेड नेशन की जितनी भी मेंबर कंट्रीज है, एक सर्टिफिकेट हो गया कि भाई ग्लोबल लेवल पर कि अब भारत की ये जो वैक्सीन है ना, ये टाइफाइड के इलाज के लिए सक्षम है, क्योंकि WHO का प्रमाण पत्र मिला है। ठीक है, मंजूरी दी है WHO ने, तो अब यूएनओ के जितने भी देश है 193 प्लस कंट्रीज, वहां पर भारत की इस वैक्सीन को बेचा जा सकता है, जाइवेक टीसीवी। ठीक है, तो WHO ने भारत के पहले टाइफाइड टीके जाइवेक टीसीवी को हाल ही में औपचारिक मंजूरी दी। ये जो टीका है जाइडस लाइफ साइंसेस लिमिटेड के द्वारा बनाया गया है और यह पहली वैक्सीन है जिसे WHO की ग्लोबल लिस्ट में शामिल किया गया टाइफाइड के इलाज के लिए। इसका जो विकास है गुजरात के अहमदाबाद में इसका विकास किया गया है। ठीक है, टाइफाइड के टीके के रूप में इसको विकसित किया गया। नॉर्मली देखिए आज छह माह से लेकर पैंसठ साल तक के जितने भी लोग हैं, ठीक है, उन लोगों को साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से बचाने के लिए यह टीका नॉर्मली दिया जा सकता है, साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया। एक्चुअल में अगर हम टाइफाइड की बात करते हैं तो पहले टाइफाइड के बारे में आपको पता होना चाहिए। एक बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। कौन सा बैक्टीरिया है? साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया। बैक्टीरिया से होता है टाइफाइड, और सबसे ज्यादा जो बॉडी का ऑर्गन, ऑर्गन टाइफाइड प्रभावित करता है वो है आंत। ठीक है, आंतें प्रभावित होती है सबसे ज्यादा टाइफाइड में। ठीक है, तो आंत संबंधित बीमारी है और इसके इलाज के लिए जाइवेक टीसीवी भारत का पहला टीका है जिसको WHO ने मंजूरी प्रदान की। ठीक है, टाइफाइड फीवर भी कहा जाता है टाइफाइड को, एक इन्फ्ले जो बोल सकते हैं संक्रमण से फैलने वाली बीमारी है। ठीक है, साल्मोनेला टाइफी नाम के बैक्टीरिया के कारण यह होता है और आंत इसमें सबसे ज्यादा प्रभावित होती है। अखिल भारतीय सिविल रक्षा और होमगार्ड सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? अखिल भारतीय सिविल सेवा, सिविल डिफेंस, सिविल रक्षा और होमगार्ड्स समिट का आयोजन हाल ही में किया गया है, कॉन्फ्रेंस का आयोजन हाल ही में किया गया गुजरात के गांधीनगर में। ठीक है, भारत के जो होम मिनिस्टर है अमित शाह, उन्होंने गांधीनगर में महात्मा मंदिर में fourteenth all India civil defence और होम गार्ड्स कॉन्फ्रेंस का हाल ही में इनॉग्रेशन किया। इंपॉर्टेंट इसलिए कि भाई 19 साल के बाद इसका आयोजन किया गया, 19 साल के बाद आयोजित की गई है ऑल इंडिया सिविल डिफेंस और होम गार्ड्स कॉन्फ्रेंस। उद्देश्य क्या है? भारत भर में सिविल रक्षा और होमगार्ड संचालन में मॉडर्न टेक्नोलॉजी के माध्यम से दक्षता को बढ़ाना, मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का यूज करके आ, सिविल रक्षा और होमगार्ड संचालन या होमगार्ड ऑपरेशंस में आ, उसको बढ़ावा देना, उसमें टेक्नोलॉजीज का विकास करना, टेक्नोलॉजीज को इंप्रूव करना इस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। ऑल इंडिया सिविल डिफेंस और होम गार्ड कॉन्फ्रेंस आयोजन कहां पर? तो आयोजन हुआ है गुजरात के गांधीनगर में। और कौन सा एडिशन है? तो फोर्टीन्थ एडिशन है। कितने साल बाद कंडक्ट किया गया? तो आ, इसे कंडक्ट किया गया है 19 सालों के बाद, इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, अक्टूबर 2024 में भारत के किस पड़ोसी देश ने अपने यहां भारत की यूपीआई सेवा को मंजूरी प्रदान की? तो अक्टूबर 2024 में हाल ही में भारत के पड़ोसी देश मालदीव ने भारत के यूपीआई पेमेंट को अपने यहां पर अपनाया है। मालदीव के जो प्रेसिडेंट है मोहम्मद मुइज्जू, आपको पता है कुछ समय पहले भारत की यात्रा पर थे। उसके बाद इन्होंने अनाउंस किया था कि ये भारत के जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस सिस्टम है, यूपीआई सिस्टम है, उसको अपने यहां पर लागू करेगा। तो मालदीव के मालदीव की इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए वित्तीय समावेशन और दोनों देशों के मध्य में जो लेन देन की दक्षता उसमें सुधार के उद्देश्य से मालदीव ने अपने यहां पर यूपीआई सिस्टम को लॉन्च किया है। भारत की जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो और मालदीव मौद्रिक प्राधिकरण, ठीक है, और इसके अलावा उन दोनों देशों के अलग अलग मंत्रालय के जो अधिकारी है वो मिलकर, उनकी एक टीम मिलकर यूपीआई के इस सिस्टम का क्रियान्वयन करने वाले, ठीक है, ताकि दोनों देशों के मध्य में दिक्कत ना आए यूपीआई यूपीआई ट्रांसफर को लेकर, यूपीआई से जो ट्रांजैक्शन होते हैं उसको लेकर। तो यूपीआई सिस्टम को अपनाया है अक्टूबर 2024 में भारत का पड़ोसी देश है कौन? मालदीव। ठीक है, तो यहां पर हमने 25 अक्टूबर के सभी करंट अफेयर को डिटेल में समझा। अब हम आएंगे लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन पर, ध्यान से सुनिएगा। निम्न में से कौन वियतनाम देश के राष्ट्रपति चुने गए? कल हमने पढ़ा था लुओंग कुओंग। राष्ट्रमंडल खेल 2026 से निम्नलिखित में से किस खेल को शामिल नहीं किया गया? तो सभी नौ खेल मैंने आपको कल बताए थे जिनको शामिल नहीं किया गया है कॉमनवेल्थ गेम्स 2026 में। यूनाइटेड नेशन डे कब मनाया जाता है? अभी हमने बात की 24 अक्टूबर। चर्चा में रहा करतारपुर साहिब गलियारा या कॉरिडोर भारत और पाकिस्तान के मध्य में देखने को मिलता है। अक्टूबर 2024 में निम्न में से किसका रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त के तौर पर दो साल का कार्यकाल बढ़ा है? मृत्युंजय कुमार नारायण।
अक्टूबर 2024 में इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फंड ने 2024-25 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ का अनुमान कितना लगाया? सात परसेंट। आठवें प्रवासी भारतीय दिवस 2025 का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? ओडिशा। अक्टूबर 2024 में विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने किस देश को मलेरिया फ्री घोषित किया? इजिप्ट या मिस्र। एशियन डेवलपमेंट बैंक का सिक्सटी नाइन्थ मेंबर कौन बना? इजराइल। और बुक विटनेस किस भारतीय खिलाड़ी की ऑटोबायोग्राफी है? तो यह है साक्षी मलिक। विटनेस ऑटोबायोग्राफी है साक्षी मलिक, जो कि एक इंडियन इंडियन रेसलर है। ठीक है, तो ये लास्ट डे के हमारे करंट अफेयर है, रिवाइज कर लिया हमने। अब क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर ले लेते हैं। संविधान का कौन सा आर्टिकल सीएजी की शक्ति और कर्तव्य का प्रावधान करता है? तो सीएजी के पावर और जो कर्तव्य वो आर्टिकल 149 में उल्लेखित है। काफी स्टूडेंट ने 148 आंसर किया है, उसमें सीएजी के पद के बारे में उल्लेख है, लेकिन सीएजी की पावर्स दी गई है 149 में। पाक जल संधि किन दो देशों के मध्य में है? तो इंडिया और श्रीलंका। भारत की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सी है? दामोदर नदी घाटी परियोजना, झारखंड वाली। ठीक है, तो दामोदर नदी घाटी परियोजना भारत की पहली नदी घाटी परियोजना है 1948 में। ठीक है, तो ये आंसर मिल गए हमें तीनों क्वेश्चन के। अब आज के क्वेश्चन ऑफ द डे ले लीजिए, आंसर कीजिएगा कमेंट में। चाबहार पोर्ट किस देश में स्थित है? पहला क्वेश्चन। किस देश को विश्व का शक्कर का कटोरा कहा जाता है? सेकेंड क्वेश्चन। और तूफान आसना का नामकरण किसने किया है, कौन से देश ने किया है? तीनों क्वेश्चन के आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। सेशन कैसा लगा बताइएगा, पसंद आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। कल फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। और पीडीएफ आप Crazy GkTrick के एप्लीकेशन से ले लीजिएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए अवेलेबल होती है। डेली करंट अफेयर की पीडीएफ आप वहां से कलेक्ट कर लीजिए। चलिए कल मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।